इस पर आप सबों का स्वागत है IVPS PO Main Series के अंतरगत यह 14 एपिसोड है और इसमें मैंने SBIPO Mainz 2019 का Memory Best Question लिया है नमबर सिरीज जो पहले Main Exam में भी आता था 2017 के बाद इसे हटा दिया गया लेकिन अब New Form में नए अवतार के साथ आपके सामने है इसमें एक साथ 2 या 3 नमबर सिरीज होते है और उनमें Relations निकालने होते है लेकिन ऐसे Main Exam में जिसमें की एक एक कुश्चन बनाने में दिक्कत होती है नमबर सिरीज से आने वाला ये 2 या 3 कुश्चन आपके लिए अम्रत सावित होता है आईए हम लोग आगे बढ़ते हैं ये चानक्या केरियर अकैडिमी है ये अमरसर हिंदी यूट्यूब चैनल है ये डिफरेंट कोर्सिस हैं जो की www.amarser.in पर हैं ये सोशल मेडिया प्रेटफॉर्म्स हैं जहां पर आप फॉलो कर सकते हैं ये नमबर सिरीज का 116 एपिसोड है आई आते हैं लेकिन आप जानते हैं कि स्लोप मिथट अल्टिमेट है उसका कोई जवाब नहीं ये कुश्चन जो इस एक्जाम में आया कुश्चन क्या है पहले में बढ़ता हूँ देर थ्री सिरीज यू हैब तो फाइंड वैल्यूज ऑफ ए बी औन सी और ये थ्री सिरीज दिये गये हैं उसमें फर्स्ट सिरीज से ए का वैल्यू निकालना है सेकंड से बी का निकालना है थार्ड से सी का निकालना है और एक तरह से डेटा एनिक्वालिटी को मिला कर बनाया गया कि भई A B C में क्या रिलेशनशिप है ठीक है अब इसको मैं बड़े फॉर्म में लिखता हूँ और सॉल्व करता हूँ ठेक है आप देखिए इतना बड़ा जो गैप है देख करके यह लगता है कि वन से टाइम्स लेकिन यह टाइम्स का मामला नहीं है यह सम्थिंग डिफ्रेंज का मामला है क्योंकि आगे कभी ऐसा नहीं है इसका मतलब हम इससे पूछेंगे कि क्या एड सब्ट्रैक्ट करें तो आए तो यह कहेगा 600 एड कीजी दूसरा नंबर क्या कहेगा 120 एड कीजी बताईए थर्ड वाला क्या कहेगा देखिए 30 एड कीजी कुछ दिख रहा है बताईए तो दिख रहा है दिख रहा है इधर से इधर से इतना बड़ा स्लोप है इधर से 5 टाइम्स इधर से इधर से 4 टाइम्स टाइम्स इधर से अच्छा लग रहा है तो क्यों हम बोलें 1 फोर्थ फिर इसका मतलब दिखने लगा दिखने लगा लेक हमारे पास उपर दो ही नजर आ रहा है लेकिन एक नक्सा हमें समझ में आ चुका है कि साइद सोचते हैं इंटू 3 होना चाहिए है कि नहीं देखना पड़ेगा यानि यहां पर प्लस 10 होना चाहिए अगर यहां प्लस 10 हो तो एक अवैल्यू क्या आना चाहिए 761 और सच मुझ अगर यह सही है हमारा रूल तो यहां पर इंटू 2 होना चाहिए यानि यहां 5 होना चाहिए और येस 761 प्लस 5 766 तो यह कनफर्म होता है तो एक अवैल्यू हमने देखा क्या आया 761 अगर हम लिखें कि एक अवैल्यू क्या है तो 761 ठीक है सकंड सिरीज सकंड में देखिए यहीं पर बी है इस जगह पर होने से दिक्कत होती है लेकिन ये मिनिमम स्रोप का मामला है हम यहां भी पूछ सकते हैं यहां कितने का डिफरेंस है बताईए इस 753 से 769 कितना होता है तो इदर से प्लस 16 होता है पर आगे यहां कुछ नहीं कर सकते हैं तो चलिए लास्ट में चलते हैं लास्ट में क्या है यह प्लस 1 है हम लोग रूल नहीं बनाते है रूल तो होते हैं यहां पर क्या है माइनस टू है यह कौन सा रूल हुआ इसका इशारा 16 करता है 1 प्लस 1 लास्ट में प्लस 1 माइनस 2 प्लस 4 प्लस 4 माइनस 8 प्लस 16 पुली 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 यानि 769 माइनस 8 इस इकपल टू बी का वैल्यू क्या आया 761 फिर देखी प्लस 4 होने से यह आता है क्लियर और इसका जो थर्ड सीरीज है उसको देखते हैं देखी 23 24 के पास तो समझ में नहीं आता लेकिन यह इतना बड़ा 3085 ऐसे नहीं आ सकता हमने यहां जो अभी तक निकाला है बी का वैल्यू भी 761 है ठीक है इसके बाद आई यह बताता है यह बताता है कि टाइम्स का मामला है और हमें ऐसे लगता है कि यह इंटू 3 है ऐसे लगता है कि इंटू 2 है ऐसे लगता है कि इंटू 1 है 23 इंटू 1 23 क्या करेंगे तो 24 आएगा हम तो प्लस 1 ही लिखेंगे 24 इंटू 48 क्या करेंगे तो 50 आएगा हम तो प्लस 2 ही लिखेंगे 15 इंटू 3 150 क्या करेंगे तो 153 आएगा रूल इस कनफार्म हम आगे इंटू 4 प्लस 4 करेंगे आगे इंटू 5 प्लस 5 करेंगे रूल तो यही है 150 इंटू 3 बोली 600 4 इंटू 3 12 इंट 4 16 इसका माने क्या आया 616 वैसे आचुका है लेकिन अगर आप 5 से करते हैं तो 3080 प्लस 5 येस रूल इस कनफार्म क्या आ रहा है 616 इनमें क्या रिलेशन्सिप है A equal to B and and C is less than A and B both बोली ये रिलेशन्सिप है की नहीं इसका मतलब A equals B and greater than C अगर हम question में जाएं तो A equals B greater than C yes B is the answer बोली ये भी answer है की नहीं ठेक है इसके बाद दूसरे question क्यों चलते हैं जो SBI PO में आये ये memory best questions है एक्जाम के questions हैं और मैं बार-बार कहता हूं कि एक्जाम के questions खुबसूरत होती हैं उसके data एक दूसरे के लिए बने होते हैं there are three series you have to find values of A, B, C and then establish relationship between A, B and C और ये हैं वैसे ही A, B और C का value निकालना है और relationship बताना है तो इसको मैं ठीक से रिखता हूं अब हम लोग देखते हैं क्या है तो ये times का मामला तो है नहीं देखिए times का मामला तो है नहीं तो फिर क्या है प्लस माइनस में है पूछते हैं यहां पर क्या है तो यहां पर प्लस 5 है रूल हमें नहीं मालों यहां पूछते हैं क्या है प्लस 10 है तो अच्छा लग रहा है लेकिन आगे प्लस 17 है यह बात कुछ हजब नहीं गई अच्छा second layer में है plus 5 plus 7 तो plus क्या होना चाहिए plus 9 होना चाहिए इसे हम prime number के रूप में नहीं ले सकते two number के अधार पर हम prime number नहीं सोच सकते इसे हम consecutive odd number ही समझेंगे तो ये क्या होगा plus 26 plus 26 देखिए 17 प्लस 9 plus 26 यानि ये हुआ 160 बोले ये होगा कि नहीं इसे हम consecutive prime number के रूप में नहीं समझेंगे दो number से फैसला नहीं कर सकते इसे odd number ही मानेंगे ठीक है आगे देखिए 130 के बाद 15 ये ups down series है ups down series है मतलब क्या है यहाँ पर minus 15 और यहाँ पर क्या है plus 20 है और यहाँ पर क्या है यहाँ पर minus 25 ये तो आसान series निकला तो plus 30 होना चाहिए ना यानि कि B का value क्या होगा 140 जल्दी बोलिए B का value क्या होगा 140 यानि हमने जो अभी तक निकाला उसके मुताबिक A है 160, B है 140 और C का value निकालते है C first में ही है, first term हैने series का पर यह सब देखते हुए कुछ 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 times तो लगता है 300 कहता है कि यह addition subtraction का मामला नहीं है क्या times है कुछ सोचें समझ में नहीं आ रहा तो अच्छे जगह पर चलते हैं, यह वाला कुछ समझ में आ रहा है लेकिन सीधा multiple तो नहीं है, सोचते हैं 80 में क्या multiply करें कि 120 हो जाए 80 में उसका half 40 add कर दें, यानि 1.5 times slope में 0.5 का मामला लगता है सोचते हैं, 120 में क्या करें तो आ जाए double, double, 240, half, 60, yes, 2.5 यही वज़ा है कि यह आ नहीं रहा था 35 थरीजा होता है न, 135 थरीजा 105, बुली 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 इसका मतलब यहां पर 0.5 का मामला है इसका मतलब C का वैलू क्या है 160 160, 160, 160 वैसे तो A और C इक्वल है लेकिन रिलेशन A, B, C इस रूप में लिखा हुआ है तो हम यहां क्या बोलेंगे A is greater than B and B is less than C, ऐसे बोलेंगे की नहीं बोलिये बोले, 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 अब हमारा अंसर क्या हुआ A is greater than B and B is less than C, yes A is greater than B and B is less than C, so answer is A ठीक है, यह SBI P.O. Main 2019 के आय हुए मेमरी बेस्ट क्वेस्ट क्वेस्ट है बोले कितने शानदार है बोले कि एक्जाम में आय हुए क्वेस्ट की प्रेक्टिस करनी चाहिए कि नहीं उटपटांग बेकार का प्रेक्टिस पेपर का प्रेक्टिस करके परेशान होने से ज्यादा अच्छा है कि जो एक्जाम में अब तक क्वेस्टिस आये हैं उनकी प्रेक्टिस करें आप मुझे ये भी बताईए चाहे कितना भी पैटर्न बदल गया क्या नंबर सेरीज का स्लूप मेथर्ड बदल गया क्या जो आपने आज तक पढ़ा है उससे बाहर है मुझे पूरी उम्मीद है कि इस शेशन को आपने नज्वाई किया होगा All the best